नमस्कार दोस्तों, UP triple S C classes में आप लोगों का स्वागत है। मित्रों, आज मैं बहुत ही महत्वपूर्ण India Gk पार्ट टू लेकर आया हूं। पार्ट मैं वन अपने चैनल पर अपलोड कर दिया हूं, जिसमें महत्वपूर्ण जो है पचास प्रश्न सम्मिलित किया था और इसमें भी मैं पचास प्रश्न सम्मिलित किया हूं। तो चलिए मित्रों, स्टार्ट करते हैं India general knowledge. फर्स्ट प्रश्न है कि अर्थशास्त्र में नोबेल पुरस्कार पाने वाले प्रथम भारतीय कौन थे? चार ऑप्शन आप लोगों के सामने हैं। ये मैं प्रीमियर पर लगाऊंगा, आप लोगों से लाइव जो है ये वीडियो चलेगा, आप लोग लाइव में बता सकते हैं कमेंट्स बॉक्स में कि कौन सा सही है, अपने आप को चेक भी कर सकते हैं। तो चलिए मित्रों, चार ऑप्शन में से कौन सा राइट आंसर होगा? इक्यावन का राइट आंसर बी, अमर्त्य सेन जो है नोबेल पुरस्कार पाने वाले प्रथम भारतीय थे। बावन भारत के प्रथम सिख प्रधानमंत्री कौन थे? तो ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल राइट होगा, डॉक्टर मनमोहन सिंह। डॉक्टर मनमोहन सिंह जो है सिख प्रधानमंत्री थे भारत के प्रथम। नेक्स्ट है, नोबेल पुरस्कार प्राप्त भार, प्रथम भारतीय महिला कौन थी? तिरेपन का राइट आंसर है B, Mother Teresa. Mother Teresa जो है नोबेल पुरस्कार प्राप्त करने वाली प्रथम भारतीय महिला थी। प्रश्न नंबर चौवन है, भारत रत्न प्राप्त करने वाली महिला कौन सी थी? तो भारत रत्न प्रदान प्राप्त करने वाली जो महिला थी श्रीमती इंदिरा गांधी। पचपन नंबर है, प्रथम महिला चिकित्सक कौन थी? इसका राइट आंसर है सी, कादम्बनी गांगुली जो है प्रथम महिला चिकित्सक थी। नेक्स्ट प्रश्न है कि राष्ट्रीय ध्वज तिरंगे में तीनों क्षैतिज पट्टियां किस अनुपात में रहते हैं? इसका राइट आंसर है सी, एक अनुपात एक अनुपात एक में रहते हैं। नेक्स्ट है कि राष्ट्रीय ध्वज तिरंगे का गहरा केसरिया रंग क्या दर्शाता है? बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। सत्तावन, ताकत और साहस। ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल राइट है कि ता, ताकत और साहस जो है राष्ट्रीय ध्वज तिरंगे का गहरा केसरिया रंग दर्शाता है। नेक्स्ट प्रश्न है कि राष्ट्रीय ध्वज तिरंगे में सबसे ऊपर कौन सा रंग रहता है? आप लोगों के पास चार ऑप्शन हैं, आप लोग देखिए और बताइए। सफ़ेद है, हरा रंग है, गहरा केसरिया रंग है, सफ़ेद और हरा रंग है। तो अट्ठावन का जो राइट आंसर है वो ऑप्शन नंबर सी है, गहरा केसरिया रंग जो है सबसे ऊपर रहता है। उनसठ है कि राष्ट्रीय ध्वज तिरंगे में बीच में कौन सा रंग रहता है?
आप लोग के सामने चार ऑप्शन है। तो बीच में मित्रों सफ़ेद रंग रहता है। और नेक्स्ट प्रश्न इसी राष्ट्रीय ध्वज से संबंधित है कि तिरंगे में सबसे नीचे कौन सा रंग रहता है? इसका राइट आंसर है आपका हरा रंग जो है बीच में रहता है। बी ऑप्शन बिल्कुल राइट होगा। नेक्स्ट प्रश्न है कि राष्ट्रीय ध्वज की लंबाई चौड़ाई का अनुपात कितना होता है? तो इसका राइट आंसर जो होगा वो ऑप्शन नंबर है आपका सी, तीन अनुपात दो के अनुपात में होता है। नेक्स्ट है कि राष्ट्रीय ध्वज तिरंगे का सफेद पट्टी किस बात का संकेत है? तो शांति और सत्य का जो है संकेत है सफेद रंग। नेक्स्ट है कि राष्ट्रीय ध्वज तिरंगे का हरा रंग क्या दर्शाता है? तो राष्ट्रीय ध्वज तिरंगे का हरा रंग मित्रों विकास और उर्वरता को दर्शाता है। नेक्स्ट है कि राष्ट्रीय ध्वज तिरंगे के चक्र में कितनी तीलियां होती हैं? 64 का राइट आंसर क्या होगा? तो 24 होती हैं, 24 तीलियां होती हैं। ऑप्शन सी बिल्कुल राइट होगा। नेक्स्ट प्रश्न है मित्रों कि भारत के संविधान सभा ने राष्ट्रीय ध्वज का प्रारूप कब अपनाया था? चार ऑप्शन आप लोगों के सामने है। तो 65 का राइट आंसर है आपका 22 जुलाई सन 1947 को जो है राष्ट्रीय ध्वज का प्रारूप अपनाया गया था। नेक्स्ट है कि भारत का राष्ट्रीय पक्षी कौन है? भारत का राष्ट्रीय पक्षी क्या है? 66 का राइट आंसर है बी, यानी मोर है। नेक्स्ट है भारत का राष्ट्रीय पुष्प क्या है? तो भारत का राष्ट्रीय पुष्प है ऑप्शन नंबर ए यानी कमल। नेक्स्ट है 68, भारत का राष्ट्रीय पेड़ कौन सा है? ऑप्शन में है नीम, चंदन, बरगद, अशोक। तो 68 का राइट आंसर जो होगा वो ऑप्शन नंबर सी राइट है कि बरगद होगा। नेक्स्ट है भारत का राष्ट्रगान है। तो भारत का राष्ट्रगान का है? तो ऑप्शन नंबर बी आप लोगों को देखिए बिल्कुल राइट है, जन गण मन। भारत का राष्ट्रगान है जन गण मन। भारत का राष्ट्रीय नदी, तो भारत का राष्ट्रीय नदी है ऑप्शन नंबर डी पे जाइए, गंगा नदी है।
भारत का राष्ट्रीय जलीय जीव है। आप लोगों के पास चार ऑप्शन है, मछली, कछुआ, डॉल्फिन, मगरमच्छ। तो इकहत्तर का राइट आंसर होगा मित्रों सी, डॉल्फिन है। नेक्स्ट है भारत का राष्ट्रीय पशु। तो भारत का राष्ट्रीय पशु इस चारों में से कौन सा है? ऑप्शन बी राइट है, बाघ। नेक्स्ट प्रश्न है भारत का राष्ट्रीय गीत है। 73 का राइट आंसर क्या होगा? तो ऑप्शन नंबर ए राइट है, वंदे मातरम। नेक्स्ट है भारत का राष्ट्रीय फल। 74, चार ऑप्शन आप लोगों के सामने है, तो कौन सा ऑप्शन सही होगा? ऑप्शन नंबर बी आम। नेक्स्ट है कि भारत का राष्ट्रीय खेल क्या है? इसमें शतरंज है, कबड्डी है और फुटबॉल है, हॉकी है। तो ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल राइट होगा, हॉकी जो है भारत का राष्ट्रीय खेल है। 76 है भारत में सबसे अधिक कहाँ सौर ऊर्जा उत्पादन होता है? राजस्थान, गुजरात, केरल, तमिलनाडु। 76 का राइट आंसर है आपका option number A Rajasthan. Next है भारत में पवन ऊर्जा का सबसे उत्पादक राज्य कौन सा है? पवन ऊर्जा ऑप्शन में है पंजाब, तमिलनाडु, मध्य प्रदेश, झारखंड। इसका राइट आंसर होगा option number B Tamil Nadu. Next है भारत में स्थापित कुल ऊर्जा क्षमता का कितना प्रतिशत पवन ऊर्जा से प्राप्त होता है? तो इसका राइट आंसर होगा सी, छः प्रतिशत प्राप्त होता है। नेक्स्ट है भारत में पवन ऊर्जा का विकास कब से प्रारंभ हुआ था? तो भारत में जो है पवन ऊर्जा का विकास ऑप्शन नंबर बी राइट है, 1990 से प्रारंभ हुआ था। नेक्स्ट है भारत में परमाणु ऊर्जा विनियामक विनियामक बोर्ड कब स्थापित हुआ था? 80 का राइट आंसर क्या होगा? तो 80 का राइट आंसर है आपका ए नंबर, 15 नवंबर उन्नीस सौ तिरासी को। नेक्स्ट है परमाणु ऊर्जा नियामक बोर्ड का मुख्यालय कहाँ है? ऑप्शन है बेंगलोर, भुवनेश्वर, मुंबई, भोपाल। 81 का राइट आंसर क्या होगा? Option number C Mumbai.
भारतीय सिनेमा के जनक थे। 82 का राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर बी राइट होगा, दादा साहब फाल्के। नेक्स्ट है, भारत में डाक व्यवस्था शुरू करने वाला ब्रिटिश गवर्नर जनरल था। 83 का राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर ए है लॉर्ड डलहौजी। नेक्स्ट है, भारत में शिक्षा है एक नागरिक दायित्व है, राज्य दायित्व है, राजनीतिक अधिकार है, मूलभूत अधिकार है। 84 का राइट आंसर है डी, मूलभूत अधिकार है। नेक्स्ट है, भारत के तीसरे राष्ट्रपति कौन थे जिनका अपने कार्यकाल में ही निधन हुआ था? इनका राइट आंसर होगा आपका B, doctor Zakir Hussain. Next है, भारत का राष्ट्रीय ध्वज नियम कब से लागू कर दिया गया? ऑप्शन है आपका 2000 में, 2001, 2002, 2003। 86 का राइट आंसर है आपका सी नंबर 2002 में। नेक्स्ट है, कौन सा नदी दक्षिण भारत की गंगा कहलाती है? ऑप्शन नंबर सी है गोदावरी को जो है दक्षिण भारत की गंगा कहलाती है। नेक्स्ट है, प्रतिवर्ष भारत का बृहत्तम पशु मेला लगता है कहाँ पर? 88 चार ऑप्शन है, आप लोग देखकर बताइए। तो 88 का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी सोनपुर में। नेक्स्ट है, भारत का बोस्टन किसे कहा जाता है? 89 का राइट आंसर है अहमदाबाद को भारत का बोस्टन कहते हैं और मैनचेस्टर भी कहते हैं। नेक्स्ट है, ग्लोब पर कर्क रेखा भारत के कितने राज्यों से होकर गुजरती है? 90 का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी 8 राज्यों से होकर गुजरती है। 91 है, भारत के निम्न में से किस राज्य में पुरुषों की संख्या स्त्रियों से कम है? 91 का राइट आंसर है सी केरल। नेक्स्ट है, भारत में सबसे ऊंचा बांध भाखड़ा किस नदी पर बना है? इसका राइट आंसर है आपका बी नंबर सतलुज नदी पर। नेक्स्ट है, भारत की पहली आयरन स्टील कंपनी कहाँ स्थित है? ऑप्शन है जमशेदपुर में, हीरापुर में, मुंबई में, गुवाहाटी में। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए जमशेदपुर में।
नेक्स्ट है, भारत का कौन सा राज्य शक्कर का कटोरा कहलाता है? चार ऑप्शन आप लोगों के सामने है। तो भारत का शक्कर का कटोरा उत्तर प्रदेश को कहते हैं। ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल राइट होगा। नेक्स्ट है, भारत में कितने राष्ट्रीय राजमार्ग हैं? 95 का राइट आंसर क्या है? तो ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल राइट है, 228 राष्ट्रीय राजमार्ग हैं भारत में। नेक्स्ट है, भारत का एकमात्र स्थान जहां टिन पाया जाता है, इसका राइट आंसर क्या होगा? तो उसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, हजारीबाग में जो है टिन पाया जाता है। नेक्स्ट है, वह नदी घाटी जिसे भारत का रूर के नाम से पुकारा जाता है, इसका राइट आंसर है आपका option number B, Damodar. Next है, भारत में किस राज्य को भारत का खाद्यान्न भंडार के रूप में जाना जाता है? ऑप्शन नंबर बी, पंजाब को। नेक्स्ट है, शांत घाटी स्थित है, कहाँ पर स्थित है शांत घाटी? ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल राइट है, केरल में स्थित है। नेक्स्ट है, मदुरै कहाँ है? सौ नंबर इस वीडियो का लास्ट प्रश्न है, तो मदुरै मित्रों तमिलनाडु, ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल राइट है। तो ये रहे मित्रों आपके परीक्षा में पूछे जाने वाले महत्वपूर्ण Gk भारत से संबंधित प्रश्न है ये। आप लोगों को मेरा प्रयास अच्छा लग रहा हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा और अपने मित्रों को भी शेयर करिएगा। चलिए दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए थैंक यू सो मच।